ये कहानी सच्ची है, एकदम सच्ची, एक सच्ची घटना जिसने उस दौर में सभी के रोंगटे खड़े कर दिए थे। एक ऐसे जुर्म की कहानी जिस जुर्म ने फिल्म मेकर्स को एक कल्ट क्लासिक मूवी बनाने की इंस्पिरेशन दी। उस मूवी की शुरुआत में दिखाए गए सभी सीन्स एकदम रियल घटना से इंस्पायर्ड थे, मगर इस वाली रियल लाइफ स्टोरी का एंड भी किसी फिल्म से कम नहीं। मैं आपको बताने जा रहा हूं सन 1990 के एक दिल दहला देने वाले जुर्म की कहानी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेन और आप देख रहे हैं Suno Kahani horror यूट्यूब चैनल। 1990 की बात है। ईस्टर संडे की शाम दो भाई बहन रे और मैरी थॉम्पटन अपनी कार से मिशिगन के एक हाईवे में ड्राइव कर रहे थे। सफर काफी बोरिंग था, इसलिए दोनों भाई बहन एक गेम खेल रहे थे। जो भी गाड़ी उनके सामने आती वो उनकी नंबर प्लेट में लिखे लेटर्स और नंबर्स से मीनिंगफुल सेंटेंस बना रहे थे। रे कार ड्राइव कर रहा था। उसने अपनी कार को स्नो पेरी रोड की तरफ मोड़ा। वो शॉर्टकट था उनके घर के लिए। वो सड़क एकदम सुनसान थी। सड़क के दोनों तरफ खेत थे। अभी उस सड़क में उन्हें कुछ ही देर हुई थी कि उन्हें अपनी कार के पीछे से एक गड़गड़ाती आवाज सुनाई दी और अगले ही पल एक पुराने मॉडल की वैन रे और मैरी की कार के बगल से गुजरी। जो भी उस वैन को ड्राइव कर रहा था वो बहुत जल्दी में था। कुछ ही पल में वो वैन रे और मैरी की कार से बहुत दूर पहुंच गई और आंखों से ओझल हो गई। रे आराम से कार ड्राइव कर रहा था, उसे किसी भी बात की जल्दी नहीं थी। कुछ देर बाद उन्होंने देखा सड़क के लेफ्ट साइड में एक स्कूल था। जब रे और मैरी की कार उस स्कूल के सामने से गुजरी तब मैरी ने स्कूल के पास पेड़ों की झुरमुट के बीच कुछ देखा, कुछ बेहद ही संदिग्ध, अजीब, डरा देने वाला। मैरी ने देखा कि एक आदमी अपने हाथों में कुछ ले जा रहा था। एक सफेद चादर जिसमें ढेर सारा लाल रंग लगा हुआ था, एकदम खून जैसा। रे कार चलाता रहा और जब उनकी कार स्कूल को क्रॉस करके आगे निकल गई तब रे और मैरी ने सड़क किनारे वही पुराने मॉडल की वैन को खड़े देखा जो कुछ देर पहले बड़ी तेजी से उनको ओवरटेक करके गुजरी थी। उसमें कोई नहीं था। रे और मैरी को कुछ ठीक नहीं लग रहा था। उनको ये भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो पुलिस को इन्फॉर्म करें या एक बार पीछे जाकर देख लें कि वहां चल क्या रहा है, या फिर वो चुपचाप अपने रास्ते चलते रहें और ऐसी किसी सिचुएशन में ना फंसें जैसे हॉरर मूवीज में दिखाया जाता है।
रे और मैरी अब एकदम शांत थे। उनका दिमाग उस चीज को समझने की कोशिश कर रहा था कि पीछे उन्होंने उस स्कूल के पास जो देखा वो क्या था। लेकिन तभी उनको अपनी कार के पीछे वही गड़गड़ाती आवाज सुनाई दी। रे ने बैक व्यू मिरर में पीछे देखा और मैरी ने गर्दन घुमाकर पीछे देखा। उनकी कार के पीछे वही पुराने मॉडल की वैन बहुत तेजी से आ रही थी। वो वैन रे की कार के बम्पर से बस कुछ ही इंच दूर थी। रे को खतरे का एहसास हुआ तो उसने भी अपनी कार की स्पीड बढ़ाई, लेकिन तभी उसके पीछे से उस वैन ने भी अपनी स्पीड बढ़ाई और फिर रे की कार के एकदम पीछे आ गई। कुछ मील तक बस यही चलता रहा। कार के अंदर बैठे रे और मैरी की जान हलक में आ चुकी थी। रे और मैरी को लग रहा था कि पीछे वैन चलाने वाला शायद उन्हें मारना चाहता है, क्योंकि उन दोनों ने उसे कुछ गलत करते देख लिया था। मैरी अपने दिमाग में उस वैन की नंबर प्लेट को याद करने की कोशिश कर रही थी जब वो वैन उनके सामने से गुजरी थी, मगर उसे बस शुरू के दो ही लेटर्स याद थे जो थे जी जी। तभी रे ने मिरर में देखा कि वो वैन एक कच्ची सड़क में मुड़ गई और रे मैरी की कार दूर निकल गई। रे और मैरी जानते थे कि यहां कुछ तो गलत हुआ है। उन्हें कैसे भी करके उस वैन की नंबर प्लेट पता करनी होगी और पुलिस को रिपोर्ट करना होगा। तब उन्होंने कार मोड़कर उस वैन के पीछे जाने का फैसला किया। वो दूर से उस वैन की लोकेशन और नंबर प्लेट देखना चाहते थे। थोड़ी देर में रे और मैरी उसी कनेक्टिंग कच्ची सड़क के पास आए जहां वो वैन मुड़ी थी, और बस तभी उन्होंने कुछ दूरी पर उसी वैन को खड़े देखा और एक आदमी जो उस वैन के पीछे झुका हुआ था वो उस वैन की नंबर प्लेट को बदल रहा था। लेकिन वहां पर उन्होंने कुछ बहुत ही ज्यादा डरा देने वाली एक और चीज देखी। उस वैन का पिछला पैसेंजर डोर खुला हुआ था और उस डोर के अंदर वाले साइड में बहुत सारा लाल रंग लगा हुआ था, एकदम खून जैसा। वो खून ही था, ये पक्के तौर पर कहना मुश्किल था। रे और मैरी अब ये तो जान ही चुके थे कि उन्हें उस वैन की नंबर प्लेट की करेक्ट इन्फॉर्मेशन मिलना तो नामुमकिन है, क्योंकि उस आदमी ने वो बदल दी थी। रे और मैरी ने सोचा यहां पर ज्यादा देर खड़े रहे तो शायद मुश्किल में पड़ जाएंगे, इसलिए उन्होंने उस स्कूल में वापस जाकर उस सफेद चादर को ढूंढने का फैसला किया। वो पता लगाना चाहते थे कि उस चादर में जो वो लाल धब्बे थे वो किस चीज के थे।
वो दोनों तुरंत वापस उस स्कूल के पास आए और ठीक उसी जगह में गए जहां उन्होंने उस आदमी को उस सफेद चादर के साथ देखा था। उस जगह में पहुंचकर रे और मैरी ने अपने आसपास अच्छे से देखा और कुछ ही देर में उन्हें वो जगह मिल गई जहां उस आदमी ने वो सफेद चादर को छुपाया था। वो जगह थी जमीन में एक बड़ा सा छेद, शायद किसी जानवर का बिल था। उसके अंदर खून से सनी हुई एक सफेद चादर को ठूसा हुआ था, कुछ इस तरह कि किसी की नजर में ना आए। रे और मैरी तुरंत वापस अपनी कार में आए और फौरन वहां से भाग निकले और उन्होंने फैसला किया कि वो पुलिस के पास जाएंगे और उन्हें पूरी वारदात की जानकारी देंगे। एक अच्छी खासी सुनहरी शाम एक बुरे सपने में बदल जाएगी, रे और मैरी ने ये नहीं सोचा था। मैरी और रे अपने नजदीकी पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ गए। जब भी उनके बगल से कोई गड़गड़ाती हुई गाड़ी गुजरती तो उन्हें यही लगता कि वही आदमी है जिसकी वो रिपोर्ट लिखवाने जा रहे थे। वो आदमी था dennis depue, जिसका परिवार उससे छीन लिया गया था। उसकी बीवी उससे अलग रहती थी और बच्चे उससे बात तक नहीं करते थे। एक मामूली आदमी जिसे मुजरिम बनने के लिए शायद हालातों ने मजबूर किया था। जिस वक्त रे और मैरी पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ रहे थे, उसी वक्त उसी पुलिस स्टेशन में एक कॉल आई, एक छोटी लड़की की कॉल। वो लड़की बहुत घबराई हुई थी और उसने पुलिस को बताया कि उसकी मॉम, जिनका नाम मैरिलिन डिप्यू था, उसके डैड उनको ज़बरदस्ती अपने साथ ले गए हैं। मॉम बुरी तरह से घायल है और होश में नहीं है, उन्हें तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। उसकी मॉम और डैड का डिवोर्स हो चुका है और डैड बहुत गुस्सैल आदमी है और जिस तरह वो उनकी मॉम को वैन तक लेकर गए थे, उससे ये नहीं लग रहा था कि वो मॉम को हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। मॉम की जान को खतरा है। फोन में उस छोटी लड़की की बात सुनकर पुलिस तुरंत हरकत में आई। बस इतनी ही देर में उसी पुलिस स्टेशन में रे और मैरी भी आ पहुंचे और उन्होंने भी पुलिस को एक आदमी के बारे में बताया जिसने खून से भीगी हुई चादर को एक खेत में डंप किया। फिर उसने अपनी कार की नंबर प्लेट्स बदली। बस फिर क्या था, पुलिस ने तुरंत एक्शन लिया और तुरंत ही उस स्कूल में जाकर इन्वेस्टिगेशन की। कुछ पुलिस वाले मैरिलिन डिप्यू को ढूंढने के लिए निकल गए। उस स्कूल के पास पुलिस को एक सफेद चादर मिली जो खून से सनी हुई थी। उस एरिया को सील कर दिया गया। पुलिस की फर्दर इन्वेस्टिगेशंस में और खून से सनी हुई चादर में से लिए गए ब्लड सैंपल से ये तो पता चल गया था कि वो खून मैरिलिन डिप्यू का था, पर अभी तक उसकी बॉडी मिली नहीं थी। इसलिए पुलिस अभी और इन्वेस्टिगेशंस के बाद ही कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट देना चाहती थी।
वहीं दूसरी तरफ dennis depue फरार था, उसका कहीं अता पता नहीं था। जो भी dennis depue को जानता था उसने पुलिस को यही बताया कि डेनिस बहुत कंट्रोलिंग नेचर का था। वो सिर्फ अपना दबदबा चाहता था। वो अपनी पत्नी से डिवोर्स नहीं लेना चाहता था। पर कई लोगों का ये भी मानना था कि डेनिस इतना जघन्य अपराध को अंजाम नहीं दे सकता। डेनिस और उसकी पत्नी मैरिलिन डिवोर्स से पहले 18 साल पति पत्नी की तरह साथ रहे और तब तक वो एक कंप्लीट हैप्पी फैमिली की तरह लगते थे। पर जो बाहर से दिखता है वो सच नहीं होता। बंद दरवाजों के पीछे कहानी कुछ और ही होती है। मैरिलिन की कुछ फ्रेंड्स ने बताया कि मैरिलिन अक्सर कहती थी कि वो dennis depue के साथ खुश नहीं है। हालांकि डेनिस ने कभी उस पर हाथ नहीं उठाया, पर वो घर पर सिर्फ अपनी चलाता था। घर के छोटे बड़े फैसलों में सिर्फ उसी की बात मानी जाती थी। डेनिस तलाक नहीं चाहता था। उसने बहुत कोशिश की अपनी शादी को बचाने की, मगर इसके लिए उसने कभी मैरिलिन के साथ कोई झगड़ा नहीं किया। मैरिलिन तलाक के फैसले को लेकर एकदम पक्की थी। डेनिस की लाख कोशिशों के बाद भी मैरिलिन का दिल नहीं पिघला। डेनिस मैरिलिन को बच्चों की प्राइमरी कस्टडी देने को मान गया और अपनी प्रॉपर्टी में से भी एक बड़ा हिस्सा उसने मैरिलिन को दे दिया। जिन्होंने भी इस केस के बारे में पढ़ा उनका यही कहना था कि डेनिस ने अपनी तरफ से शादी को बचाने की पूरी कोशिश की, पर सब कुछ उसके हाथ से निकलता गया। उनका डिवोर्स हो गया और डिवोर्स के बाद डेनिस अपने बच्चों के कांटेक्ट में ही रहता था और ज़्यादातर वहीं उनके घर में ही दिखता था। उस घर के गैराज को उसने अपने ऑफिस के रूप में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। जैसा कि डेनिस का स्वभाव था, वो हर चीज़ को अपने तरीके से चलाना चाहता था। डिवोर्स के बाद भी वो मैरिलिन की लाइफ में दखल देता, उसके फैसलों में अपनी टांग अड़ाता था। इसलिए एक दिन मैरिलिन ने डेनिस को अपने घर से जाने को कहा और डेनिस वहां से चला गया। ईस्टर संडे की वो शाम जिस दिन वो घटना घटी, उसी दिन दोपहर में जब मैरिलिन अपने घर लौटी तब वो डेनिस को घर के अंदर देखकर चौंक पड़ी और उसे देखकर डर भी गई। उसने तुरंत डेनिस को वहां से जाने को कहा। डेनिस चला गया। तब मैरिलिन ने तुरंत अपने घर की सारी खिड़की दरवाजों को अच्छे से चेक किया। डेनिस को घर के अंदर देखकर मैरिलिन इसलिए डरी थी क्योंकि उसने हाल ही में घर के सारे लॉक्स को बदलवा दिया था और डेनिस के पास उसकी चाबी नहीं थी। फिर डेनिस घर के अंदर कैसे आया, इसका कोई पुख्ता जवाब मैरिलिन के पास नहीं था। इस घटना से ये तो साफ नजर आने लगा था कि डेनिस और मैरिलिन के बीच की तकरार अब गलत मोड़ लेने लगी है।
पुलिस की इन्वेस्टिगेशन में यह भी पता चला कि जहां डेनिस काम करता था, वहीं काम करने वाले एक वर्कर से डेनिस ने अपनी मानसिक स्थिति का जिक्र किया था। डेनिस ने अपने कोवर्कर को बताया कि वो बहुत ही डिप्रेस्ड है और वो मेरलिन को जान से मारना चाहता है। ऐसा कहते हुए डेनिस ने अपने हाथ में कसकर चाकू पकड़ा हुआ था और उसकी आंखों में खून सवार था। ये एक गंभीर चिंता का विषय था, मगर उस घटना से पहले किसी ने डेनिस की उस मनोदशा के बारे में रिपोर्ट नहीं किया। अगर कर देता तो शायद उसके कुछ दिन बाद ही मेरलिन के साथ जो अपराध हुआ वो होने से बच जाता। ईस्टर संडे वाले दिन जब शाम को रे और मैरी ने डेनिस को स्कूल के पास उस खून से सनी चादर को ठिकाने लगाते हुए देखा था, उसी दिन दोपहर में पक्के तौर से डेनिस अपने बच्चों से मिलने मेरलिन के घर गया था। पर जब उसके बच्चों में से एक ने डेनिस के साथ जाने से मना कर दिया, तब बाकी बच्चों ने भी डेनिस के साथ रहने और समय बिताने से साफ इनकार कर दिया। इस बात से डेनिस का गुस्सा फूट पड़ा और उसने बच्चों पर चिल्लाना शुरू कर दिया। इसी बीच मेरलिन ने डेनिस को धमकाया कि वो बच्चों से इस तरह से बात ना करे। डेनिस और मेरलिन के बीच बहस होने लगी। बच्चे अपने बाप के खिलाफ हो चुके थे और इसके लिए डेनिस मेरलिन को जिम्मेदार बता रहा था। दोनों के बीच की बहस बढ़ गई और डेनिस ने गुस्से में आकर मेरलिन को सीढ़ियों से नीचे धक्का दे दिया और उस पर हमला करने लगा। उनके बच्चे डरे सहमे बस देख रहे थे और इससे पहले कि मेरलिन और डेनिस की बेटी जेनिफर मदद मांगने के लिए पड़ोसी के घर जाती, डेनिस ने मेरलिन को उठाया। मेरलिन अधमरी हो चुकी थी, खून से भीग चुकी थी। डेनिस मेरलिन को घसीटता हुआ अपने वैन तक लेकर गया। उसने जेनिफर को बताया कि वो उसकी मॉम को हॉस्पिटल लेकर जा रहा है। उसके बाद डेनिस अधमरी मेरलिन को लेकर वहां से निकल गया और उसके बाद आप जानते हैं कि वो कहाँ गया था। जब रे और मैरी ने डेनिस को स्कूल के पास देखा था, तब उसके पास सिर्फ चादर थी, मेरलिन नहीं। तो डेनिस ने मेरलिन को कहाँ छोड़ा? क्या उसने मेरलिन को हॉस्पिटल में एडमिट किया? फिर वो वहां उस स्कूल के पास क्या कर रहा था? क्या वो इस बात के सबूत मिटाने के लिए आया था कि उसने अपनी एक्स वाइफ को चोट पहुंचाई है? तब तक इन बातों का कोई जवाब नहीं था। मेरलिन कहीं किसी हॉस्पिटल में नहीं थी, फिर वो है कहाँ? पुलिस के लिए ये एक बड़ा सवाल था। इसलिए पुलिस ने एक बार फिर से उस स्कूल के आसपास वाले इलाकों में अच्छे से तलाशी की। उन्हें मेरलिन डिप्यू की लाश मिल गई। उसके सिर के पीछे एक छेद था। उसके सिर में गोली मारी गई थी।
dennis depue को ढूंढने के लिए टीम और बढ़ा दी गई, पर उसकी कहीं से कोई भी जानकारी हाथ नहीं लगी। कहीं कहीं से ये खबर जरूर मिली कि उसकी वैन को सड़क में चलते देखा गया था, कभी इस सड़क में तो कभी उस सड़क में। वो एक डरावने भूतिया अर्बन लेजेंड की तरह जाना जाने लगा था। लोग चटखारे लगाकर उसकी कहानी सुनाने लगे। रात में जब किसी सड़क में गड़गड़ाती कोई वैन की आवाज़ सुनाई पड़ती तो लोग कहते थे कि dennis depue आ रहा है। समय बीतता रहा, मगर dennis depue का कोई पता नहीं चला। मगर डेनिस अपने दोस्तों रिश्तेदारों को खत भेज रहा था जो ईस्टर्न यूनाइटेड स्टेट से आ रहे थे। उन खतों में वो बता रहा था कि उसने जो किया उसकी जगह में अगर कोई और भी होता तो वही करता। उसकी पत्नी मैरिलिन ने उसकी जिंदगी जहन्नुम बना दी थी। जब आपकी मक्कार बीवी आपको धोखा दे, आपसे आपके बच्चों को छीन ले, आपका परिवार आपकी जिंदगी को बर्बाद कर दे, और तब जब आपके पास ना इतनी उम्र हो कि आप दोबारा जिंदगी शुरू कर सकें, तब आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं बचता। मैंने जो किया एकदम सही किया। मार्च उन्नीस सौ इक्यानबे तक dennis depue के केस में कोई भी प्रोग्रेस नहीं हुई और dennis depue लगभग गायब हो चुका था। उसके अपराध को अब एक साल हो चुका था। पिछले साल ईस्टर संडे के दिन मिशिगन में डेनिस अपनी पत्नी का कत्ल करके फरार हो गया था। एक साल बाद मार्च उन्नीस सौ इक्यानबे में एक TV show the unsolved mysteries में एक एपिसोड टेलीकास्ट हुआ, जिसमें से एक केस डेनिस और मैरिलिन डिप्यू के बारे में था कि आखिर मैरिलिन डिप्यू के साथ क्या हुआ था। ये एक बड़ा सवाल था जिसका जवाब जनता जानना चाहती थी। वो एपिसोड पूरे देश की टीवी स्क्रीन्स पर चला और लगभग एक हजार मील दूर टेक्सास में एक घर के अंदर टीवी में वही एपिसोड चल रहा था। उस टीवी के सामने बैठा था हैंक नाम का एक आदमी। उसी वक्त हैंक के कमरे का दरवाजा खुला और उसकी गर्लफ्रेंड घर वापस आई। बस उसी वक्त हैंक नर्वस हो गया और गुस्सा करने लगा। हैंक की गर्लफ्रेंड ने हैंक से पूछा कि क्या हुआ, तुम इतने परेशान क्यों हो? हैंक बोला कि उसकी मां की तबीयत अचानक से खराब हो गई है, वो अपनी मां से मिलने जा रहा है। हैंक ने अपनी गर्लफ्रेंड का ध्यान टीवी से हटाया और उसे उस कमरे से बाहर ले आया। उसने पूरी कोशिश की कि वो टीवी वाले कमरे में न जाए जहां वो एपिसोड चल रहा था, जिसमें डेनिस और मैरिलिन डिप्यू की तस्वीरें भी दिखाई जा रही थी।
हैंक ने फटाफट अपना बैग पैक किया और उस घर से निकल गया। वो बहुत जल्दी में था। उसने अपना बैग अपनी एक पुराने मॉडल की वैन में रखा और तेजी से वहां से निकल गया। उस टीवी शो में जो भी एपिसोड चल रहा था उसने हैंक को परेशान कर दिया था। शायद आप समझ ही चुके होंगे कि हैंक उस एपिसोड को देखकर इतना उत्तेजित क्यों हो गया था, क्योंकि हैंक ही dennis depue था। वो पिछले एक साल से नाम और पहचान बदलकर टेक्सास में रह रहा था। इससे पहले कि कोई और भी वो एपिसोड देख ले और डेनिस को पहचान ले कि वो हैंक नहीं बल्कि एक फरार मुजरिम है, डेनिस का वहां से निकल जाना बहुत जरूरी था। डेनिस ने जैसा सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ, क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड की एक फ्रेंड ने भी वो एपिसोड देख लिया था और उसने तुरंत ही पुलिस को हैंक या डेनिस के बारे में पूरी जानकारी दे दी। इससे पहले कि डेनिस की गर्लफ्रेंड कुछ समझ पाती, डेनिस उसको छोड़कर वहां से फरार हो गया। डेनिस की गर्लफ्रेंड भी अब समझ चुकी थी कि डेनिस इतनी जल्दी में क्यों था, क्योंकि उसे पुलिस के आने से पहले भागना था। कुछ देर के अंदर ही डेनिस की गर्लफ्रेंड के दरवाजे में पुलिस ने दस्तक दी। पुलिस ने उसको बताया कि उसका बॉयफ्रेंड हैंक असल में डेनिस है और एक भागा हुआ कातिल है जिसने पिछले साल अपनी पत्नी का कत्ल किया था। डेनिस की गर्लफ्रेंड अभी भी यकीन नहीं कर पा रही थी कि जिस आदमी के साथ वो पिछले एक साल से रह रही थी, प्यार करने लगी थी, वो एक कातिल है। पुलिस ने उसको dennis depue की फोटो दिखाई। जब उसने फोटो देखी तब उसे यकीन हुआ। कुछ ही घंटों के अंदर पुलिस को डेनिस की लोकेशन का पता चल गया और फिर क्या था, पुलिस डेनिस के पीछे पड़ गई। डेनिस हाईवे में पूरी रफ्तार से अपनी वैन दौड़ा रहा था। पुलिस की कार्स उसके पीछे पीछे भाग रही थी। डेनिस एक अच्छा ड्राइवर था। पुलिस को चकमा देकर वो बार बार पुलिस की पहुंच से बच रहा था। ये चेस सीन कुछ घंटों तक चला। पुलिस समझ चुकी थी कि अगर ऐसे ही उसका पीछा करते रहे तो शाम हो जाएगी, इसलिए पुलिस ने अब डेनिस की वैन के टायर्स में गोली चलानी शुरू कर दी। कई गोलियां तो मिस हुई, मगर एक गोली डेनिस की वैन के पिछले टायर में जाकर लग गई और उसका टायर फट गया और रिम से उतर गया। डेनिस फिर भी बिना टायर की गाड़ी चलाता रहा। तभी उसकी वैन के दूसरे टायर में भी एक गोली लगी और वो टायर भी फटकर उतर गया। कुछ दूर फिर भी वैन चलती रही और कुछ देर बाद वो वैन रुक गई। पुलिस वालों ने डेनिस की वैन को चारों तरफ से घेर लिया और डेनिस को हाथ ऊपर करके वैन से बाहर निकलने को कहा।
डेनिस जान चुका था कि अब सब खत्म हो चुका है, तो उसने खुद को सरेंडर करने के बजाय, उम्र कैद की सजा भुगतने के बजाय, अपने बच्चों की आंखों में देखकर शर्मिंदा होने के बजाय डेनिस ने एक रास्ता चुना। डेनिस ने पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। पुलिस ने भी जवाब में डेनिस की कार में गोलियां चलाई। आखिर में डेनिस ने अपनी पिस्तौल को अपने सिर से सटाया और गोली चला दी। डेनिस ने खुद को मार दिया। डेनिस एक कंट्रोलिंग नेचर का आदमी था। वो चाहता था कि सब कुछ उसके हिसाब से हो। उसने अपनी मौत भी अपने हिसाब से ही चुनी। ये एक सच्ची कहानी है। इस कहानी की शुरुआत आपको 2001 में आई फिल्म jeepers creepers से काफी मिलती-जुलती लगी होगी। हाँ, शुरुआत के सभी सीन्स एकदम रियल स्टोरी पे बेस्ड हैं। रे, मैरी और डेनिस मेरलिन की यह कहानी एकदम सच्ची है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप इसी तरह की और भी सच्ची कहानियां सुनना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखकर बताइए। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।